आज हम वेल्डिंग शॉप में वेल्डिंग जोइंट्स के बारे में अध्यन करेंगे इसकी परिवासा इस प्रकार है दो या दो से अधिक धातू के टुकडो को आपस में वेल्डिंग के द्वारा एक साथ मिला दिया जाए तो ऐसे जूड़े हुए टुकडो को जोइंट्स केते हैं इन्जिनिरिंग व्यावसाई में वेल्डिंग जोइंट्स का बहुत महतोपून स्थान है समय की बचत भी होती है और welder को joints के रिसमें पूरा ज्यान उच्चिता अच्छा जोग बनाने में बहुत साइक होता है welding joints के प्रकार पहला है butt joint जब दो प्लेटों को एक ही सत्व पर रखकर उनके किनारे आपस में weld कर दिये जाते हैं उसे butt joint कहते हैं इस प्रकार लगाया गया जोड काफी मजबूत होता है तीन एमेम तक मोटी प्लेट के लिए एक तरफ से ही weld करना काफी है परंतु तीन से पांच एमेम तक मोटी प्लेट में पूरी मजबूती लाने के लिए दोनों तरफ weld किया जाता है दूसरा है corner joint यह जोड दो प्लेटों को किसी भी कौन पर रख कर बनने वाले कौने में welding की जाती है उसे corner joint केते हैं तीसरा है T joint जब एक प्लेट को दूसरी प्लेट पर खड़ी अवस्ता यानि कि 90 डिगरी कौन में रख कर weld किया जाता है उसे T joint केते हैं और चौत्य प्रकार का joint है lab joint जब दो प्लेटों के टुकडों को एक दूसरे के उपर रख कर weld किया जाता है उसे lab joint केते हैं